नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में स्कूलों के निरीक्षण को लेकर KK Pathak का नया निर्देश। Urban-Transition Mission में आठ शहरों में पटना का हुआ चयन। DCLR राज्य में दस लाख जमाबंदी की करेंगे जांच। जेडीयू एमएलसी Radha Charan साह के यहां हुई रेड। एशिया कप फाइनल में भारत के साथ इस टीम की हो सकती है भिड़ंत। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में स्कूलों के निरीक्षण को लेकर KK Pathak का नया निर्देश। Bihar के सरकारी स्कूलों में हो रहे निरीक्षण को और भी बेहतर बनाया जा सके और असरदार बनाया जा सके, इसको लेकर Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा प्रखंड शिक्षा पदाधिकारियों की जिम्मेदारी को बढ़ा दिया गया है। उन्होंने सभी को निर्देश देते हुए कहा है कि स्कूलों के प्रभावी निरीक्षण के लिए ब्लॉक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट सक्रिय की जाए, जिसमें चौदह कर्मी कार्यरत होने चाहिए। ऐसे में जिस ब्लॉक में चौदह कर्मी नहीं है, वह निर्धारित एजेंसी से कर्मियों की कमी दूरी पूरी कर ले। बता दें कि इस संदर्भ में उन्होंने पत्र के माध्यम से जरूरी दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि निरीक्षण के दौरान स्कूल परिसर में ग्रीन अथवा ब्राउन एरिया को खराब न किया जाए और साथ ही निरीक्षण के दौरान स्कूलों में पड़ी राशि की भी जानकारी ली जाए। होमवर्क और टेस्ट की जानकारी अनिवार्य रूप से ली जाए। स्कूलों में नौ बजे से पहले सभी दरवाजों के ताले खोले जाएं। Urban-Transition Mission में आठ शहरों में पटना का हुआ चयन। मिशन इनोवेशन के अंतर्गत Urban-Transition Mission में इंडिया के आठ शहरों का चयन किया गया है, जिसमें से एक Bihar की राजधानी पटना भी है। ऐसे में अब ये सभी शहर आपस में अपनी इनोवेशन को साझा करेंगे और फिर ग्लोबल इनोवेशन समिट में जाएंगे, जिसमें अर्बन मोबिलिटी के क्षेत्र में net zero pollution, air quality, water supply आदि विषयों पर चर्चा होगी। बता दें कि इसके लिए जिन आठ शहरों का चयन किया गया है, उनमें पटना के अलावा अहमदाबाद, कोची, पणजी, पटना, पुणे, इंदौर, सूरत और वाराणसी के नाम शामिल हैं। वहीं सबके अलावा बहुत जल्दी Bihar की राजधानी पटना में चार जगहों पर नए पार्किंग स्थल बनाए जाने वाले हैं, जिनमें पहला पार्किंग स्थल का निर्माण गंगा पथ पर किया जाएगा, तो वहीं दूसरा पार्किंग स्थल का निर्माण नेहरू पथ पर, तीसरे पार्किंग स्थल का निर्माण गांधी मैदान से एग्जीबिशन रोड और चौथे पार्किंग स्थल का निर्माण कंकड़बाग फ्लाईओवर के नीचे किया जाएगा। DCLR राज्य में दस लाख जमाबंदी की करेंगे जांच। Bihar के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा संदेह के आधार पर राज्य में दस लाख संदिग्ध जमाबंदियों को ठीक से जांच करने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि इसको लेकर विभाग के अपर मुख्य सचिव ब्रजेश मेहरोत्रा के द्वारा भूमि सुधार उपसमाहर्ताओं की मासिक समीक्षा बैठक में इन जमाबंदियों की समुचित तरीके से जांच करने का निर्देश दिया गया है। उन्होंने कहा कि DCLR गलत या संदेहास्पद जमाबंदियों के कायम होने के आधार की मांग संबंधित अंचलों से करे। वहीं गलत पाए जाने पर उन्हें निरस्त करने की अनुशंसा के साथ अपर समाहर्ता के पास अभिलेख भेजते। इसके इसके अलावा उन्होंने यह भी कहा है कि तय समय के बाद अंचलों में लंबित दाखिल खारिज के मामलों की अलग से समीक्षा की जाए और उसके लिए जिम्मेदारी कर्मी की पहचान कर उचित कार्रवाई करे। DCLR को यह निर्देश दिया गया है कि वे अपने अधीन अंचलों की जमाबंदी पूंजी को अपने पास मंगाकर ठीक से जाँच करें और अगर जमाबंदी पंजी में खाली पन्ने मिले तो उसको क्रॉस कर दे।
Bihar में नई शिक्षक भर्ती के बारे में जाने सब कुछ। Bihar में बहुत जल्द ही एक और शिक्षक भर्ती होने वाली है। दरअसल बीते दिन Bihar लोक सेवा आयोग और शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों के बीच हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि अक्टूबर में बीपीएससी के द्वारा छठी से बारहवीं तक की कक्षा के शिक्षकों के करीब एक लाख पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन निकालने वाला है और ऐसे में इस भर्ती के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की परीक्षा नवंबर में आयोजित की जाएगी। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार कक्षा छठी से आठवीं तक के शिक्षकों के बावन हजार पदों पर बहाली निकलेगी। वहीं नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं, बारहवीं के शिक्षकों के पद का आकलन वर्तमान नियुक्ति पूरी होने के बाद किया जाएगा। इस दौरान बीपीएससी के द्वारा शिक्षा विभाग को कहा गया है कि वे कक्षा छह से आठ तक का सिलेबस उपलब्ध करवा दे ताकि उसके आधार पर प्रश्न पत्र तैयार किया जा सके। KK Pathak को लेकर Patna High Court ने लिया बड़ा फैसला। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak पर कोर्ट के आदेश की अवमानना करने को लेकर Patna High Court के जस्टिस पीबी बजंत्री और जस्टिस अरुण कुमार झा के द्वारा कार्रवाई करते हुए उन पे ऊपर बीस हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया है। बता दें कि यह मामला शिक्षक नियोजन से जुड़ा है। दरअसल 9 सितंबर 2023 से इस मामले में सुनवाई करते हुए आदेश जारी किया गया था कि राज्य सरकार को अभ्यावेदन देने होंगे और इस मामले में शिक्षा विभाग को दो महीने के अंदर ही फैसला लेना होगा। लेकिन इस आदेश के बाद भी विभाग ने यह फैसला नहीं माना, जिसके बाद याचिकाकर्ता संगीता कुमारी का कहना है कि उनके साथ भेदभाव किया गया है और अन्य सभी उम्मीदवारों को इसका लाभ दिया गया, लेकिन उन्हें नहीं दिया गया। याचिकाकर्ता की ओर से कहा गया कि Patna High Court के आदेश के बाद भी शिक्षा विभाग ने इस फैसले को नहीं माना। जेडीयू एमएलसी Radha Charan साह के यहाँ हुई रेड। आज सुबह केंद्रीय एजेंसी के द्वारा जेडीयू एमएलसी Radha Charan साह के उर्फ सेठ जी के अनाइट मठिया स्थित फार्म हाउस पर टैक्स चोरी के मामले को लेकर धावा बोला गया। बता दें कि इसको लेकर ऐसी खबर सामने आई है कि पिछली बार टीम आई थी तो कागजात कुछ समझ नहीं आए थे। इसी सिलसिले में टीम दोबारा पहुंची है। मालूम हो कि Radha Charan साह पर यह आरोप है कि वे Bihar में बालू माफिया के साथ मिलकर बालू के अवैध कारोबार को बढ़ावा दे रहे हैं। प्रवर्तन निदेशालय ने इस वर्ष जून महीने में सेठ के अलग अलग ठिकानों पर छापा मारा था। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार प्रवर्तन निदेशालय की पटना इकाई ने Radha Charan सेठ और उनके पुत्र से पूछताछ के लिए यह नोटिस जारी किया है। दोनों को पंद्रह दिनों के अंदर निदेशालय के कार्यालय में आने के लिए भी कहा गया है। Bihar में डेंगू मरीजों की संख्या ग्यारह सौ के पार। Bihar में डेंगू के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि अब राज्य में डेंगू के मामले ग्यारह सौ के पार पहुंच चुके हैं। बता दें कि नए मामलों में सबसे अधिक Bihar की राजधानी पटना में सत्तर नए मरीज मिले हैं। वहीं इसके बाद भागलपुर में उन्नीस, जमुई में सत्ताईस, बेगूसराय में चौदह और वैशाली में दस मरीज मिले हैं। ऐसे में इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से सभी जिलों में विशेष अलर्ट जारी किया गया है। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा सभी जिलों के सिविल सर्जन, मेडिकल कॉलेज, अस्पताल अधीक्षकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर डेंगू को लेकर अपडेट लिया गया है। वहीं जिलों से मिले आंकड़ों को देखते हुए उनके द्वारा स्वास्थ्य विभाग को निर्देश दिया गया है कि वे नगर निगम के साथ मिलकर गहन रूप से लार्विसाइड का छिड़काव सुनिश्चित करें और फॉगिंग भी कराएं। उन्होंने बताया कि एक बार फिर से शुक्रवार को जिलों में स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की टीम के द्वारा डेंगू से मामलों की समीक्षा के साथ मिशन परिवर्तन की समीक्षा करने का भी काम किया जाएगा। इसके अलावा उन्होंने जिलों को प्लेटलेट्स की उपलब्धता बनाए रखने का भी निर्देश दिया है।
अक्षरा सिंह के Akshara Studio का हुआ शुभारंभ। Bihar के लोगों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर फैशन की सुविधा देने के लिए बीते दिन अभिनेत्री अक्षरा सिंह के द्वारा फ्रेजर रोड स्थित डुमराव प्लेस में अपने नए स्टूडियो Akshara Studio का शुभारंभ किया गया। बता दें कि अक्षरा सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यहां स्टूडियो में लोग nails extension, micro blading, eye lashes extension आदि फैशन की सुविधा का लाभ उठा सकेंगे। उन्होंने बताया कि इस स्टूडियो में लोगों को मध्यम रेंज में दिल्ली और मुंबई वाली सुविधाएं मिलेंगी। बता दें कि अक्षरा सिंह के द्वारा कहा गया कि उनका लक्ष्य है कि वह Bihar के अलग अलग जगहों और साथ ही झारखंड और यूपी में इस स्टूडियो को खोले ताकि Bihar के लोगों को दिल्ली और मुंबई जैसी सुविधा मिल सके। प्रेस के आड़ में YouTuber कर रहा था शराब का कारोबार। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें इससे जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जी तोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कोई खास ज्यादा कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर आए दिन शराब तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जा रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला Bihar के छपरा के मकेर थाना क्षेत्र के सोनहो चौक का है, जहाँ गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस के द्वारा गोपालगंज की तरफ से आ रहे प्रेस लिखे हुए एक गाड़ी से भारी मात्रा में अंग्रेजी शराब बरामद किया गया है, जिसकी बाजार में कीमत 25 लाख रुपए बताई जा रही है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा दो लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है, जिनमें से एक की पहचान पंकज कुमार YouTuber के रूप में की गई है, तो वहीं दूसरे व्यक्ति की पहचान मिथिलेश कुमार के रूप में की गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी उत्पाद अधीक्षक रजनीश के द्वारा दी गई है। राज्य में मेडिकल व डेंटल में नामांकन को नहीं होगा mopup round. Bihar संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद के द्वारा यह फैसला लिया गया है कि एनएमसी एवं स्वास्थ्य विभाग के निर्देश के अनुसार इस बार राज्य के पचासी प्रतिशत सीटों पर मेडिकल और डेंटल कॉलेजों में नामांकन लेने के लिए mopup round नहीं होगा और अब कॉलेज में नामांकन तीसरे चरण में होगा। मालूम हो कि पहले दूसरे चरण के बाद mopup round के तहत नामांकन होता था। ऐसे में अब अभ्यर्थी तीसरे चरण में भी अपना नया पंजीकरण करा सकते हैं। बता दें कि वैसे अभ्यर्थी जिनका सेकेंड राउंड काउंसलिंग में नया रिटेन्ड व अपग्रेड सीट आवंटन होता है और वे अगर तीसरे चरण में भी शामिल होना चाहते हैं तो दूसरे चरण में प्रोविजनल सीट आवंटन लेटर डाउनलोड करने के क्रम में तीसरे चरण काउंसलिंग के लिए अपग्रेड में यस के विकल्प का चयन कर सकते हैं। लेकिन दूसरे चरण काउंसलिंग द्वारा आवंटित सभी अभ्यर्थी को रिपोर्टिंग सेंटर पर जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना अनिवार्य होगा। वहीं वैसे अभ्यर्थी जिनका पहले चरण का आवंटित सीट दूसरे चरण काउंसलिंग में रिटेन हो जाता है और वे सीट छोड़ना चाहते हैं तो पंद्रह से सोलह सितंबर तक सीट आवंटित संस्थान में जाकर सीट छोड़ सकते हैं। कटिहार पुलिस ने साइबर ठग को किया गिरफ्तार। इन दिनों Bihar में साइबर ठगी के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए साइबर थाना के द्वारा जी तोड़ कोशिश की जा रही। इसी कड़ी में कटिहार पुलिस के द्वारा एक साइबर ठग को गिरफ्तार किया गया है, जिसकी पहचान साजन कुमार के रूप में की गई है, जो पूर्व बैंक एम्प्लॉय है और उसके खिलाफ यह खुलासा किया गया है कि वह फर्जी फिंगरप्रिंट के आधार पर बैंक खाता से रुपया निकालने के मामले का खुलासा है। बता दें कि इस मामले में पुलिस के द्वारा एक लाख पैंतीस हजार नगद, एक सफेद रंग का कार, एटीएम, आधार कार्ड, नकली thumb impression, laptop, printer, mobile आदि बरामद किए गए हैं। फिलहाल इस मामले से जुड़े अन्य अपराधी की गिरफ्तारी के लिए जांच चल रही है।
Bihar के इतने सांसदों पर दर्ज है आपराधिक मामले। एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्मर्स और नेशनल इलेक्शन वॉच ने लोकसभा और राज्यसभा की सात सौ छियासठ सीटों में से सात सौ तिरसठ मौजूदा सांसदों के स्व शपथ पत्रों का विश्लेषण करने के बाद यह घोषणा की है कि Bihar के छप्पन सांसदों में से इकतालीस सांसदों यानी कि कुल तिहत्तर प्रतिशत सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज है। वहीं Bihar के अट्ठाईस सांसदों यानी कि कुल पचास प्रतिशत सांसदों के अपने स्व शपथ पत्र में गंभीर आपराधिक मामलों की जानकारी दी गई है। उन्होंने देश भर में सबसे अधिक पैसे वाली यानी अमीर सांसद की बात करते हुए तेलंगाना के सांसद है। उनकी औसत संपत्ति दो सौ बासठ दशमलव दो छह करोड़ रुपए है। एडीआर के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार लोकसभा और राज्यसभा के प्रत्येक सांसद की संपत्ति का औसत मूल्य अड़तीस दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए है, जिनमें से तिरपन यानी कि सात प्रतिशत अरबपति है। हाजीपुर छपरा फोर लेन हाईवे को लेकर तेजस्वी ने गडकरी को लिखा पत्र। Bihar में पिछले बारह सालों में अब तक हाजीपुर मुजफ्फरपुर और हाजीपुर छपरा एनएच का निर्माण पूरा नहीं हो पाया है। ऐसे में इस हाईवे निर्माण के कार्य को जल्द से जल्द पूरा किया जा सके, इसके लिए Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी को पत्र लिख दोनों हाईवे को शीघ्र पूरा करने का आग्रह किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हाजीपुर मुजफ्फरपुर हाईवे लंबाई तिरसठ किलोमीटर है और इसे बनाने में कुल लागत छह सौ इकहत्तर करोड़ रुपए है। वहीं हाजीपुर छपरा हाईवे की लंबाई सड़सठ किलोमीटर है और इसकी निर्माण लागत पाँच सौ पचहत्तर करोड़ रुपए है। मालूम हो कि परियोजना नब्बे फीसदी पूरी हो पाई है और अगले वर्ष जून तक इसे पूरी तरह चालू करने का लक्ष्य रखा गया है। सीएम नीतीश पर सम्राट चौधरी का हमला। Bihar बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा आए दिन Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोला जाता है। इसी कड़ी में अब उन्होंने एक बार फिर से हमला बोलते हुए कहा गया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार उन्नीस सौ चौरानवे से इस समाज को ठग रहे हैं। दो हज़ार पच्चीस में घमंडी गठबंधन का विधानसभा चुनाव में Bihar से सफाया कर देंगे। नीतीश कुमार पलटी मार मार के गद्दी पर बैठना सीख गए हैं। इस बार नीतीश कुमार का पूरा इलाज कर देना है। अब की बार नीतीश कुमार को छोड़ना नहीं है। Bihar में पांच बार नीतीश कुमार बीजेपी के सहयोग से मुख्यमंत्री बने हैं, लेकिन उनको आजकल कीड़ा काट लिया है। एक बार दौरा आया था नीतीश कुमार को दो हज़ार चौदह में कि देश के प्रधानमंत्री बन जाएंगे, तो उस समय दो सीट आई थी, इस बार जीरो हो जाएगा। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार पर जो दाग है ललन सिंह ने ही तय किया था। जब विरोध में थे तब कहते थे पेट का दांत हम निकालेंगे, कोई दूसरा नहीं कहता था। लालू यादव पर भी दाग नीतीश कुमार की पार्टी ने ही लगाया है। एशिया कप फाइनल में भारत के साथ इस टीम की हो सकती है भिड़ंत। बीते दिन भारत के द्वारा श्रीलंका को सुपर चार मुकाबले में इकतालीस रनों से मात दे दी गई और इसी जीत के साथ भारत की एंट्री एशिया कप दो हज़ार तेईस की फाइनल में हो चुकी है। वहीं अब भारत से फाइनल में किस टीम की भिड़ंत होगी, इसको लेकर लोगों के बीच चर्चा का माहौल है। बता दें कि अब बांग्लादेश जो पाकिस्तान और श्रीलंका दोनों से हार गया है, उसके फाइनल तक पहुंचने की उम्मीद कम हो गई है। ऐसे में अब पाकिस्तान और श्रीलंका में से किसी एक टीम की फाइनल में एंट्री होगी, जो कि चौदह सितंबर को श्रीलंका और पाकिस्तान के बीच होने वाली मैच से फाइनल होगी। दरअसल इन दोनों में से जो जिस टीम की जीत होती है वह टीम फाइनल में पहुंच जाएगा और उसका मुकाबला भारत से होगा।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद फहीम, अंशुप्रिया, नुनू गोलू कुमार, गोनर शर्मा, गुलाब चंदल, राजकिशोर महतो, हरीश्वर कुमार, अर्जुन राम, मोहम्मद सकीर हुसैन, नौसद अंसारी, विजेंद्र सिंह, कपिल देव शाह, अनवर करीम खान, कमलेश शर्मा, बाबूलाल मरांडी, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार इंडिया गठबंधन लोकसभा चुनाव पर असर डाल पाएगा या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।